हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका एक और नई शानदार वीडियो में। दोस्तों, हाल ही में रिजर्व बैंक ने रेपो रेट को 0.50 परसेंट बढ़ा दिया है, जिसको 50 बेसिस पॉइंट से बढ़ाना भी कहते हैं। और इसी से पहले 40 बेसिस पॉइंट से रेपो रेट को RBI ने इंक्रीज किया था, यानी 0.40 परसेंट पहले भी इंक्रीज कर दिया था। कुल मिलाकर के रेपो रेट को 0.90 परसेंट बढ़ा दिया है, जिसकी वजह से RBI की रेपो रेट करंट में 4.90 परसेंट हो चुकी है। दोस्तों, RBI के रेपो रेट बढ़ाने से आपके लोन के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ने वाला है, यानी आपके लोन की रेट ऑफ इंटरेस्ट भी बढ़ जाएगी। उस रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ने से आपके लोन की EMI भी बढ़ जाएगी। और अगर आप EMI नहीं बढ़वाना चाहते हैं तो लोन का टेन्योर है जो कितने मंथ एक्सटेंड हो जाएगा, कितना महीना आपका लोन की किस्तें आपको ज़्यादा चुकाने पड़ेगी, वो सब कुछ हम इस वीडियो में आपको कैलकुलेशन करके बताने वाले हैं। दोस्तों, आप वीडियो में एंड तक बने रहेगा और चैनल पे पहली बार विजिट करें तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आइए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए RBI कभी भी रेट ऑफ इंटरेस्ट को बढ़ा देता है और अभी जो रेपो रेट बढ़ाया है RBI ने टोटली इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए बढ़ाया है, क्योंकि मार्केट में महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है और उसको कंट्रोल करने के लिए RBI मॉनेटरी पॉलिसी रिव्यू करता रहता है। और रिव्यू में पहले 40 बेसिस पॉइंट पे उन्होंने रेपो रेट को इंक्रीज किया था और हाल ही में 50 बेसिस पॉइंट पे रेपो रेट को इंक्रीज किया है। Total 0.90 percent rate of interest RBI ने रेपो रेट को बढ़ा दिया है। तो आपके बैंक भी आपकी रेट ऑफ इंटरेस्ट को जरूर इंक्रीज करेंगे, क्योंकि बैंक भी अल्टीमेट पैसा तो RBI से ही लेते हैं। तो जब बैंक को पैसा महंगा मिलेगा तो वो भी आपको महंगा देंगे। अब रही बात कि आपके EMI किस तरह से बढ़ जाएगी, तो फ्रेंड्स रेट ऑफ इंटरेस्ट का इफेक्ट तो लगभग सारे ही लोन्स के ऊपर आता है, लेकिन सबसे ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिलता है हाउस लोन के ऊपर, क्योंकि हाउस लोन होता है जो कि सबसे लंबे पीरियड का होता है, 20 साल, 25 साल, 30 साल तक का आप हाउस लोन ले सकते हैं। तो उस पर सबसे ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिलता है। तो उसी के ऊपर हम यहाँ पे कैलकुलेशन करके देखेंगे कि किसी कस्टमर ने अगर 10 लाख रुपए का हाउस लोन ले रखा था, उसकी present rate of interest 7 percent थी और अब 7.90 परसेंट उसकी रेट ऑफ इंटरेस्ट हो जाएगी, तो उसकी EMI कितना रुपए बढ़ जाएगी हर महीने, और अगर EMI नहीं बढ़वाना चाहता है तो टेन्योर कितने रुपए बढ़ जाएगा, उसकी हम यहाँ पे कैलकुलेशन करके आपको बताते हैं। दोस्तों, किसी लोनी ने किसी बैंक से 10 लाख रुपए हाउस लोन लिया था, 7 परसेंट के रेट पे 20 साल के लिए लिया था, तो उसके लिए EMI थी सात हज़ार सात सौ तिरपन रुपये। और अब अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ करके 7.90 परसेंट हो जाती है तो उसकी EMI यहाँ पे आठ हज़ार तीन सौ दो रुपये हो जाती है। कुल मिला के उसके EMI में पाँच सौ उनपचास रुपये की इंक्रीमेंट देखने को मिला है, यानी पाँच सौ उनपचास रुपये हर महीने उसको ज़्यादा चुकाना पड़ेगा अगर वो टेन्योर को ट्वेंटी ईयर ही रखा जाए तो। लेकिन कोई कस्टमर चाहता है कि मैं तो EMI मेरी उतनी ही चुकाऊँ, यानी सात हज़ार सात सौ तिरपन रुपया ही चुकाऊं, और रेट ऑफ इंटरेस्ट भले इंक्रीज हो जाए तो मेरे उसके पीरियड में कितनी हाइक देखने को मिलेगी वो भी यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों अगर वो लोनी है जो उतनी ही किस्त अब भी चुकाता रहेगा, यानी सात हज़ार सात सौ तिरपन रुपये के आसपास ही किस्त चुकाता रहेगा, तो उसको अब दो सौ अट्ठासी महीनों में पूरा रीपेमेंट चुकाना पड़ेगा। लेकिन पहले उसकी जो नंबर ऑफ installment थी वो 240 महीने की थी, अब उसकी नंबर ऑफ installment होगी दो सौ अट्ठासी महीने की, यानी उसको 48 मंथ ज़्यादा लोन चुकाना पड़ेगा। 48 किस्त installment है जो कि उसको ज़्यादा चुकानी पड़ेगी 90 पैसे रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ने से। ये कैलकुलेशन है जो कि 20 साल के लिए 10 लाख रुपए के लोन के ऊपर है। अगर किसी ने 20 लाख रुपए का लोन लिया है तो उस पर किस तरह से कैलकुलेशन होगी वो भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। दोस्तों कोई ऋणी है जिसने 20 लाख रुपए सात परसेंट की रेट पे 20 साल के लिए किसी बैंक से उधार लिया था, तो उसकी installment आ रही थी यहाँ पे पंद्रह हज़ार पाँच सौ छः रुपये। अब रेट ऑफ इंटरेस्ट 0.90 परसेंट बढ़ जाती है तो उसकी यहाँ पे EMI हो जाएगी sixteen thousand six hundred five rupees. तो कुल मिला के जो उसकी जो EMI है वो बढ़ जाएगी एक हज़ार निन्यानवे रुपये पर मंथ। अगर या तो वो सोलह हज़ार छः सौ पाँच रुपये पे करना स्टार्ट कर दे तो लोन उतने ही पीरियड में चुक जाएगा, लेकिन अगर उस तरह से नहीं करता है और टोटल उसकी EMI है उसको जो एग्जिस्टिंग EMI थी उतना ही चुकाता रहता है, तो उसके लिए टेन्योर कितना बढ़ जाएगा इसके भी हम यहाँ पे कैलकुलेशन कर देते हैं आपके लिए। तो लगभग उसके लिए 48 मंथ ही उसका टेन्योर बढ़ जाएगा। लोन का टेन्योर उसको 48 मंथ ज़्यादा बढ़ जाएगा, 48 installment उसको ज़्यादा चुकानी पड़ेगी। तो दोस्तों आपने ओवरऑल इफेक्ट देखा है कि लगभग 48 मंथ उसकी यहाँ पे नंबर ऑफ EMI है वो कि बढ़ जा रही है और 10 लाख रुपए पे करीब पाँच सौ उनचास रुपए हैं जो कि उसको ज़्यादा चुकाने पड़ रहे हैं। EMI पे इतना ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों जैसे जैसे रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगी वैसे आप या चाहे तो EMI बढ़वा लो या चाहे आप टेन्योर बढ़वा लो, लेकिन कोशिश करें कि आप EMI को बढ़वा दीजिए, क्योंकि टेन्योर को बढ़वाने से फ़ायदा नहीं है, आपको ज़्यादा समय तक ब्याज ज़्यादा चुकाना पड़ेगा। और जब जब आपके पास पैसा आता जाए आप आपके लोन अकाउंट में क्रेडिट करते जाएं, ताकि उससे क्या होगा कि आपका प्रिंसिपल रिकवरी ज़्यादा हो जाएगी, आपका लोन पहले ही चुक जाएगा और आपको इंटरेस्ट कम से कम देना पड़ेगा। लेकिन जिन लोगों के पास एक्स्ट्रा पैसा नहीं आता है वो जितनी EMI है उतनी भरते जाएं, उनका लोन है वो टाइमली क्लोज हो जाएगा। दोस्तों आशा करता हूं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक कीजिएगा और सभी के साथ शेयर कीजिएगा। मिलेंगे किसी और अच्छे धमाकेदार इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।